हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप देख रहे हैं Beats For Biology. आज the Living World का लेक्चर नंबर फोर है, the Living World का आखिरी लेक्चर। आज हम लोग बात करने वाले हैं टैक्सोनॉमिकल एड्स के बारे में। टैक्सोनॉमी के वो टूल्स जो हमें मदद करते हैं आइडेंटिफिकेशन में, जो हमें मदद करते हैं क्लासिफिकेशन में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये पार्ट होने वाला है। ये तो थियरी सेशन है और जो इसका ऑब्जेक्टिव सेशन होने वाला है जिसमें टैक्सोनॉमिकल एड्स के 75 क्वेश्चंस देखने वाले हैं, वो चीजें कहां होंगी? लाइव Practice Session जो होनी है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे है, जल्दी से जाओ और इनरोल करो, पहले उसे लाइव टेस्ट दो, मजा आ जाएगा। क्लास इलेवेंथ की रोज मैं टेस्ट ले रहा हूं शाम चार बजे और क्लास ट्वेल्थ की रोज मैं टेस्ट ले रहा हूं रात नौ बजे। दोनों में 75 क्वेश्चंस होते हैं। इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा नीचे। और Beats For Biology Telegram channel को ज्वाइन कर लो, लेटेस्ट अपडेट्स यहां पे मिलते रहते हैं। ये हंड्रेड डेज का क्रैश कोर्स का स्केड्यूल है। फोर्टीन्थ दिसंबर से यह स्टार्ट हुआ था और थर्टी फर्स्ट मार्च तक ये चलता रहेगा। फोर पीएम पे और नाइन पीएम पे रेगुलर sessions चलती हैं Unacademy के स्पेशल class में, यहां इलेवेंथ का और यहां ट्वेल्थ का, जिसमें Practice Session है। खूब सारे एमसीक्यूज करते हैं हम यहां पे रोज के रोज। रोज हम टारगेट लेकर आते हैं कि डेढ़ सौ क्वेश्चन रोज होना चाहिए। अगर ऐसे ही करते चले तो नीट तक लगभग बीस हजार क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके होंगे। ये Referral Code है Unacademy पे तुम्हारे लिए। ये कोड जैसे ही तुम यूज करोगे, ये इनवाइट कोड है, ये कोड जैसे ही यूज करोगे तुम्हारे लिए सारे sessions अनलॉक कर लोगे आराम से, सारे फ्री sessions तुम अनलॉक कर सकते हो KUMARLIVE कोड को यूज कर कर। ये Unacademy का पेड प्लेटफॉर्म है, ये Unacademy का प्लस प्लेटफॉर्म है जिसका चार्ज तुम्हारे सामने है। बहुत ही कॉस्टली नहीं है ये, है ना। अगर मैं कोटा की बात बताऊं लगभग लाखों रुपए लग जाते हैं, उसके सामने ये कुछ भी नहीं है। छह महीने में तुम इंडिया के टॉप Educators से पढ़ सकते हो। ये Unacademy का Plus Subscription के साथ आइकनिक Subscription है जिसमें KUMARLIVE Referral Code अगर तुम यूज करोगे तो टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। दोनों में ये हर जगह Unacademy में कहीं भी कोड यूज करोगे KUMARLIVE। Okay, the Living World और ये टॉपिक हमारा टैक्सोनॉमिकल एड्स। सबसे पहले टैक्सोनॉमी, थोड़ा सा हिंट दे दूं मैं तुम्हें। टैक्सोनॉमी, आइडेंटिफिकेशन, नोमेनक्लेचर और classification. Systematics equal to taxonomy plus साथ में क्या जोड़ोगे? फिलोजेनी को जोड़ देना, रिलेशनशिप को जोड़ देना। इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप की हम लोग यहां पे बात करते हैं। जिक्र आता है एड्स, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। क्या ये बात है? क्या ये बात है? ये वो वाली एड्स नहीं है जो वायरल डिजीज है, ये वो एड्स नहीं है। ये एड का मतलब टूल से है। ये एड्स का मतलब किससे है? ये टूल से है इसका मतलब। टैक्सोनॉमी में जो टूल्स इस्तेमाल किए जाते हैं हम उन्हें टैक्सोनॉमिकल एड्स का नाम देते हैं।
टैक्सोनॉमिक स्टडीज जो हो रही हैं किनके लिए? प्लांट्स के लिए, एनिमल्स के लिए या और भी कई ऑर्गेनिज्म के लिए हो रही हैं। इनका फायदा हमें मिलता है कहां? एग्रीकल्चर में मिल रहा है, फॉरेस्ट्री में, इंडस्ट्री में और हमारे बायो रिसोर्सेज को जानने के लिए। जब इतनी इंपॉर्टेंट ये चीज है, इतना कुछ जान पाते हैं हम, तो क्यों ना जो इसका काम किया जाए वो बहुत ही बेहद ढंग ढंग से किया जाए। यहां पे सबसे पहली चीज, these study, जो भी हम स्टडी करते हैं उसके लिए क्लासिफिकेशन का करेक्ट होना बहुत जरूरी है और ऑर्गेनिज्म के आइडेंटिफिकेशन का होना बहुत जरूरी है। ये जो आइडेंटिफिकेशन हम करते हैं, जैसे क्लास इलेवेंथ के भी बच्चे हर्बेरियम बनाते हैं, क्लास इलेवेंथ के भी बच्चे टैक्सोनॉमिकल एड्स का इस्तेमाल करते हैं, कई बच्चों ने म्यूजियम भी देखा होगा और कई बच्चों ने बोटेनिकल गार्डन्स भी देखा होगा। बोटेनिकल गार्डन में रोज है तो रोज के ऊपर में लिखा हुआ रहेगा इस तरह से, जिसका नाम होगा वहां पे, है ना, रोजा इंडिका, कि ये इस फैमिली से बिलोंग करती है और इसका जीनस ये है और इसका बोटेनिकल नेम ये होता है। ऐसे वो चीजें वहां पे लिखी होती हैं। तो यहां पे आइडेंटिफिकेशन करना बहुत जरूरी है और क्लासिफिकेशन करना, अगर ये दोनों करेक्ट है तभी मानकर चलते हैं स्टडीज बहुत अच्छी मानी जाएंगी। अब इसके लिए बहुत ही मेहनत लगता है, फील्ड पे तो मेहनत लग ही रहा है और बाकी लेबोरेटरी में भी बहुत काम इसके लिए करना पड़ता है। अब बात आती है कि जितने भी एनिमल के स्पेसीज हैं या जितने भी जो हम स्पेसिमेंट्स हम रखने वाले हैं वो स्पेसिमेंट्स एक्चुअल होने चाहिए या वो स्पेसिमेंट्स का फोटोकॉपी भी चलेगा। फोटोकॉपी कभी नहीं चलेगा। मैंने तुमको बोला जाओ ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के पास जाओ और वहां से ये स्पेसीज लेकर आओ क्योंकि हमें इसे हर्बेरियम सीट में लगाना है। तुम बोलोगे फोटो खींचकर ला सकते हैं, बताओ पॉसिबल है? नहीं। जब भी स्पेसिमेंट्स होने चाहिए वो स्पेसिमेंट्स जो है वो एक्चुअल स्पेसिमेन होने चाहिए। एनसीईआरटी कहती है the collection of actual specimen of plant and animal species is essential and is the prime source of taxonomical studies. इसके बिना काम नहीं हो पाएगा, यही सबसे जरूरत की चीज है। हम और भी टैक्सोनॉमिकल एड्स के लिए, हम फ्यूचर स्टडीज के लिए भी काम करते हैं। मानकर चलो जो स्पेसीज गायब हो चुका है उसे भी हम देख सकते हैं जाकर हर्बेरियम में। तो ये सबसे पहला है हमने हमारे सामने हर्बेरियम। हर्बेरियम कुछ और नहीं बल्कि ड्राई गार्डन होता है। हर्बेरियम कुछ और नहीं, ये ड्राई गार्डन होता है। हर्बेरियम का अगर मैं तुम्हें दिखाऊं चित्र कैसा होता है हर्बेरियम, देखो ये हर्बेरियम है। इस हर्बेरियम में कई सारे स्पेसिमेंट्स को स्टोर कर कर रखा गया है। देख रहे हो, स्पेसिमेंट्स को स्टोर कर कर ऐसे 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 रखा गया सब, है ना। बताऊंगा मैं हर्बेरियम में क्या क्या चीज होती है।
हर्बेरियम क्या है? हर्बेरियम एक कमरे को बोला जाता है। हर्बेरियम एक बड़ा सा जो कमरा, एक बड़ा सा कमरा बोल सकते हो तुम, ऐसे ऐसे कई सारे कमरे होते हैं, बड़े बड़े कई सारे कमरे होते हैं, मतलब ओवरऑल स्टोर हाउस है ये। हर्बेरियम कोई किताब नहीं है, हर्बेरियम कोई लाइब्रेरी नहीं है, हर्बेरियम एक बहुत बड़ी म्यूजियम जैसी होती है। जैसे म्यूजियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री की मैं बात करूं, पेरिस में है, लगभग 88 लाख से ज्यादा वहां स्पेसिमेंट्स मौजूद हैं। तो हर्बेरियम एक स्टोर हाउस है जहां पे किसको रखा जाता है? प्लांट स्पेसिमेंट्स को। बात आती है क्या यह स्पेसिमेंट्स जो रखे जाएंगे यहां पे जिंदा होंगे या मरे हुए? जवाब है मरे हुए, डेड स्पेसिमेंट्स रखे जाते हैं यहां। इनके लिए जो प्रोसीजर इस्तेमाल किया जाता है उसमें सबसे पहले इनको ड्राई करेंगे, फिर प्रेस करेंगे और फिर इनको प्रिजर्व करेंगे। याद रखेंगे डीपीपी, ड्राई, प्रेस और प्रिजर्व। किन पे करेंगे भाई? सीड्स पे करेंगे। 29 बाई 41 सेंटीमीटर की ये सीट होती है, 29 बाई 41 सेंटीमीटर, या अगर इसे मुझे इंच में कन्वर्ट करना है तो 11.5 इंच से लेकर 16.5 इंच तक ये चीज यहां पे होगा। 11.5 से लेकर 16.5 इंच तक, उसे ही हम यहां पे सेंटीमीटर में भी ऐसे लिख सकते हैं। यहां पे एक कॉर्नर रखते हैं, कॉर्नर में बहुत सारे भी डिस्क्रिप्शंस लिखने हैं, क्या होगा उसमें जिक्र करेंगे। ये जितने भी सीट्स होंगे वो सारे अरेंज किए जाएंगे कौन से सिस्टम के according? Universally accepted system of classification. NCERT तो ये बोलकर निकल गई, लेकिन हमें मालूम तो होना चाहिए ऐसा कौन सा क्लासिफिकेशन का सिस्टम है जो पूरी दुनिया में मौजूद है, जिसे कहते हैं बेंथम एंड हुकर क्लासिफिकेशन, जो नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन था। Natural system of classification, natural system of classification, जिसे बेंथम एंड हुकर क्लासिफिकेशन भी कहा जाता है, बेंथम एंड हुकर क्लासिफिकेशन भी जिसको कहा जाता है। ये जितने भी स्पेसिमेंट्स होंगे इनके डिस्क्रिप्शंस हर्बेरियम सीट पे होने चाहिए ताकि हम फ्यूचर में इनका इस्तेमाल कर सकें। ये हर्बेरियम सीट्स पे क्या-क्या होते हैं, जब भी होंगे चीजें तो कॉर्नर में यहां पे होंगी। अब ये कॉर्नर में क्या-क्या चीजें हैं वो समझते हैं। सबसे पहले date and place of collection, अगर आज की डेट जितनी भी है वो डेट लिखा जाएगा। जगह का नाम मानकर चलते हैं बिहार शरीफ है तो बिहार शरीफ वहां पे लिखा जाएगा, यहां से वो कलेक्ट किया गया ठीक आज के दिन। उसके बाद इंग्लिश नाम, लोकल नाम और बोटेनिकल नाम। इंग्लिश नाम चाइना रोज लिख सकते हैं, लोकल नाम अगर हमें मिला तो हम उसे गुरहल लिख सकते हैं, बोटेनिकल नाम अगर हमें मिला तो हिबिस्कस रोसा रोजा साइनेसिस लिख सकते हैं। बोटेनिकल नेम बोल रहा हूं अगर तो साइंटिफिक नेम ऑटोमेटिक आ जाता है, क्योंकि साइंटिफिक नेम के ही दो हिस्से होते हैं, बोटेनिकल नेम और जूलॉजिकल नेम होते हैं। अब यहां पे लिखना होगा फैमिली का नाम। क्या अगर मैंने कलेक्ट किया है तो क्या मेरी फैमिली के मेंबर्स के नाम लिखे जाएंगे? नहीं। जो सात टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज थे उसमें से फैमिली जो आती थी उसका नाम लिखेंगे। बात आती है कि फैमिली का नाम लिखे और भी तो सात थे, ऐसा क्या है फैमिली में जो सिर्फ फैमिली का ही नाम लिखा जाएगा? किंगडम नहीं, किंगडम नहीं, डिवीजन नहीं, क्लास नहीं, ऑर्डर नहीं, ये सब चीजें क्यों नहीं लिखी गई?
ना स्पेसिफिक एपिथेट को जगह मिला, ना हमें जेनरिक नेम को जगह मिला। जेनरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट ऑलरेडी आ चुका है। क्यों? क्योंकि बॉटेनिकल नेम आ चुका है। बॉटेनिकल नेम आने से मानकर चलो हिबिस्कस रोसा साइनेसिस, हिबिस्कस तो जीनस हो गया, रोजा साइनेसिस स्पेसिफिक एपिथेट हो गया। क्या मैं कह सकता हूं यहां पे स्पेसिफिक एपिथेट भी आ चुका, यहां पे जीनस भी आ चुका, यहां पे फैमिली भी आ चुका। बात आती है और चीजों को क्यों नहीं लिखना चाहते हैं हम। कुछ देर का इंतजार करो, चीजें समझ में आ जाएंगी, क्योंकि बार बार एनसीईआरटी ने फैमिली तक का ही जिक्र किया है। ये सब चीजों का नाम लिखेंगे और बाकी कलेक्टर्स का नाम लिखना जरूरी होगा। हर्बेरिया जो होता है इससे बहुत ही चीजें आसान हो जाती हैं, टैक्सोनॉमिकल स्टडीज हमारे लिए बहुत ही आसान हो जाती हैं, बहुत ही क्विक है ये। कैसे, मैं बताता हूं। तुम्हारा नीट में सिलेक्शन होगा, तुम पक्का पता है तुम्हें कि मुझे All India Institute of Medical Science AIIMS Delhi मिलेगा। अगर पहले से ही तुम्हारा जो टिकट है, मानकर चलते हैं पेरिस का टिकट तुम्हारा कट गया। जब पेरिस का टिकट तुम्हारा कटेगा, वहां हम लोग पहुंचेंगे museum of natural history. Museum of natural history में पहुंचने के बाद वहां जैसे लाइब्रेरियन होता है लाइब्रेरी में, वैसे ही हर्बेरियम इंचार्ज जो होता है, हम लोग हर्बेरियम इंचार्ज के पास चलेंगे। हर्बेरियम इंचार्ज को मैंने बोला कि मुझे हिबिस्कस रोसा साइनेसिस देखना है। वो कंप्यूटर में सर्च करेगा हिबिस्कस रोसा साइनेसिस। कंप्यूटर में जैसे ही वो हिबिस्कस रोसा साइनेसिस की फाइल खुलेगी तो उसके सामने में लिखा हुआ रहेगा, मानकर चलते हैं एच ट्वेल्व, हमें ट्वेल्थ फ्लोर पे मानकर चलो चलना है, और उसके बाद वहां पे कोड लिखा हुआ रहता है एच ट्वेल्व ए सिक्सटीन। जैसे ही ट्वेल्थ फ्लोर पे जाएंगे, मानकर चलते हैं अगर वहां ट्वेल्थ फ्लोर है तो ट्वेल्थ फ्लोर पे ए ब्लॉक में कमरा नंबर सिक्सटीन में अगर हम जाएंगे तो हमें हिबिस्कस रोजा साइनेसिस वहां पे मिल जाएगा। ऐसे कई सारे बॉक्स वहां पे होते हैं, मानकर चलो सिक्सटीन ए है तो ए नंबर बॉक्स में मुझे दिख जाएगा। क्या क्विक है ये? हम कोई भी प्लांट को देख सकते हैं ना ऐसे, इसलिए एनसीईआरटी ने वर्ड लिखा है herbaria also serve as quick referral system in taxonomical studies. हाँ, अब ये बात थोड़ी सी समझनी है कि बात करते हैं हम फैमिली का जिक्र यहां पर क्यों किए, फैमिली तक ही जिक्र क्यों, ये तीनों का ही जिक्र क्यों? क्या ऊपर जाते कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती? कॉम्प्लेक्सिटी बढ़नी अच्छी बात या गंदी बात? गंदी बात। ऊपर जाते तो खिचड़ी बन जाती पूरी तरह से। मानकर चलो सोलेनेसी अगर मैंने तुम्हें बोल दिया, तुम्हें प्लांट के तो कई सारे फीचर्स पता चल गए, फ्लोरल फीचर्स पता चल गया, वेजिटेटिव फीचर पता चल गया, और क्या चाहिए? तो ओवरऑल इसलिए नहीं लिखा जाता क्योंकि ऊपर में कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है। फैमिली तक ही सारे कैरेक्टर्स लगभग आ जाते हैं। फैमिली नेसेसरी है क्योंकि फ्लोरल फीचर्स जो होते हैं वो कंजर्वेटिव नेचर के होते हैं, अस्टेबल नेचर के होते हैं। ये देखो भाई हर्बेरियम है। अब बात आती है ये जो सीड्स हैं इसमें चलो ठीक है प्लांट का स्पेसिमेन हम लगाएंगे। प्लांट के स्पेसिमेन में अगर तुमने फ्लावर नहीं लगाया, अगर वहां पे फूल, भले ही वो डेड फूल हो, डेड फ्लावर हो, हमें उससे मतलब नहीं है, वैसे तो हर्बेरियम में डेड ही होगा, लेकिन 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 अगर फ्लावर नहीं, वो हर्बेरियम बेकार हो जाएगा। फ्लावर होना बहुत ही जरूरी है क्योंकि फ्लावर एक स्टेबल कैरेक्टर होता है। स्टेबल कहने का मतलब मोर कंजर्वेटिव है। यही गलती तो किया था आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन में लीनियस ने, दोनों को इक्वल वेटेज देना जो कि नहीं देना चाहिए था। बोटेनिकल गार्डन हर्बेरियम में प्लांट्स के लिए किया गया था, वो डेड प्लांट्स वहां रखे गए थे। बोटेनिकल गार्डन में लिविंग प्लांट्स को रखा जाता है, लिविंग प्लांट्स को रखा जाता है आइडेंटिफिकेशन पर्पस के लिए, ताकि लोग इसको देख सकें और अपने स्टडी में इन चीजों को इस्तेमाल कर पाए। ये सब जितने भी टैक्सोनॉमिकल एड्स देख रहे हैं हम, ये किसी साइंटिस्ट के लिए नहीं होगा, ये किसी प्रोफेसर के लिए हो सकता है, ये किसी स्टूडेंट के लिए हो सकता है। जितने भी प्लांट होंगे, मानकर चलते हैं एक बोटेनिकल गार्डन में हमें प्लांट मिला और बोटेनिकल गार्डन में प्लांट है ये, मानकर चलते हैं एक प्लांट है यहाँ पे, एक मानकर चलते हैं यहाँ पे एक प्लांट है। ये जो प्लांट है इसी के साइड में ऐसे एक टैग लगा रहेगा और इस टैग में लिखा रहेगा रोजा इंडिका। अगर गुलाब का पेड़ ये है तो इसमें क्या लिखा रहेगा, रोजा इंडिका लिखा रहेगा। बात आती है यहाँ पे बोटेनिकल नेम होगा या साइंटिफिक नेम होगा और साथ में इसका फैमिली का नाम होगा, ठीक है। तो ये चीज ऐसे यहाँ पे लिखी रहती है। यहाँ पे भी बात समझ में आई, एनसीईआरटी फैमिली तक ही क्यों गई, रीजन वही है कि फैमिली के आगे जाएंगे कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगा। कुछ ऐसे बोटेनिकल गार्डन जिनकी जगह एनसीईआरटी ने बनाई है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बोटेनिकल गार्डन्स हैं जो दुनिया में हैं। बोटेनिकल गार्डन्स में प्लांट ही देखे जाते हैं। तो यहाँ पे है पहला रॉयल बोटेनिकल गार्डन जो कि कीव इंग्लैंड में है। इंडियन बोटेनिकल गार्डन जो कि हावड़ा, हावड़ा में एक जगह है सिपुर, वहीं ये है हमारे इंडिया में। NBRI national botanical research institute, ये लखनऊ के सिकंदराबाद में है शायद। लखनऊ से जो लोग बिलोंग करते हैं वो मुझे कमेंट में बताएंगे, सिकंदराबाद में, और इंडिया में ही है हमारे ये दो बोटेनिकल गार्डन्स। नेक्स्ट आते हैं म्यूजियम्स के बारे में। म्यूजियम्स में खास बात, यहां प्लांट को भी रखा जाता है, एनिमल को भी रखा जाता है। एनसीईआरटी ने उसके पहले डेट नहीं लिखा, डेट के पहले यहां पे प्रिजर्व क्यों बोला? प्रिजर्व और कंजर्व दोनों वर्ड का मतलब समझना। प्रिजर्व हमेशा उस चीज के लिए करते हैं जो मर चुका है, जो डेड है। कंजर्व हम उसके लिए करते हैं जो लिविंग है। तभी तो बोलते हैं प्लांट्स का कंजर्वेशन करना चाहिए, क्योंकि लिविंग है, जिंदा है, उनको कंजर्व करते हैं, जो मर गए उन्हें हम प्रिजर्व करते हैं। म्यूजियम्स जितने भी हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में रखे जाते हैं, स्कूल्स में, कॉलेजेस में रखे जाते हैं, ठीक है। यहां होते क्या है, स्पेसिमेंट्स को हम कंटेनर में रखते हैं और जार में रखते हैं प्रिजर्वेटिव सॉल्यूशन में। तुमने भी अपने स्कूलों में देखा होगा ये चीज, कई सारे जार्स होते हैं और जार में कुछ लिक्विड होता है। बचपन में समझते थे ऐसा कि उसमें पानी होता है, वो पानी नहीं है, वो खास तरह की लिक्विड होती है जिसे हम फॉर्मलिन कहते हैं। उसमें नाइट्रोजन का कंटेंट अप्रॉक्स 40 टू 50% होता है। उसमें प्लांट और एनिमल स्पेसिमेंट्स को हम ड्राई स्पेसिमेन के तौर पे भी रख सकते हैं। जैसे इंसेक्ट को अगर हमें प्रिजर्व करना है तो हम इंसेक्ट बॉक्स में हम उसे रखेंगे, पहले हम उसे कलेक्ट करेंगे, फिर उसके बाद पहले कलेक्टिंग, फिर किलिंग, किलिंग करने के बाद पिनिंग, पिन चुभोएंगे। एक बोर्ड होता है, वो बोर्ड पे ही करते हैं। सबसे पहले लाओ, कलेक्ट करो, उसके बाद मारो और उसके बाद पिन चुभो दो।
सॉरी, जो हमने बात की थी यहाँ पे, याद होगा तुम्हें हर्बेरियम में हमने DPP की बात की थी, ड्राई प्रेस और प्रिजर्व। हम यहाँ पे किसकी बात करेंगे? सीकेपी, कलेक्टिंग, किलिंग और पिनिंग। बात समझ में आई? नेक्स्ट, जितने भी बड़े-बड़े एनिमल्स हैं जैसे बर्ड्स और मैमल्स, हाँ, बड़े-बड़े एनिमल्स को तुम कंटेनर में नहीं रख सकते, तो बड़े-बड़े एनिमल्स के लिए हम स्टफिंग करते हैं। इनको किसी कंटेनर में नहीं रखा जाएगा, इनमें स्टफिंग की जाती है। स्टफिंग कहने का मतलब बर्ड और मैमल्स के जो अंदर के पार्ट है उनको हम निकाल लेंगे और उसके अंदर भूसा भर देंगे, कागज भर देंगे, उसके अंदर कॉटन भर देंगे। म्यूजियम्स के पास स्केलेटन के कलेक्शंस भी होते हैं। एनसीईआरटी 2013 में नीट में क्वेश्चन पूछा गया था कि यहाँ पे फोटोग्राफ्स भी होते हैं क्या? गलत बात, फोटोग्राफ्स नहीं होते, क्योंकि जब भी लेनी है तो prime source of taxonomical studies actual ही होनी चाहिए। अगली चीज है जूलॉजिकल पार्क्स के लिए यहाँ पे कंजर्वेशन किया जाता है एनिमल्स का। यहाँ पे प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट में रखा जाता है, ह्यूमन केयर में रखा जाता है। हम वहां से सीखते क्या हैं? हम वहां से जानवर के फूड हैबिट सीखते हैं और बिहेवियर। एक बुक है बहुत ही शानदार, रीना माथुर की बुक है एनिमल बिहेवियर। तो बिहेवियर उसमें बताया गया है उस बुक में कि हम एनिमल बिहेवियर कैसी होती है, कैसे करते हैं एनिमल बिहेव्स। हमारे लिए भले ही हो सकता है कि हम एंग्री हो गए, लेकिन कुत्तों के लिए टर्म यूज नहीं किया जाता है। कुत्तों में टर्म अलग यूज की जाती है, जानवर के हाव भाव अलग होते हैं। जानवर जो करते हैं, जैसे कुत्ते वो भौंकते हैं, वो उनके अपनी अलग कन्वर्सेशन होती है। सारी चीजें एनिमल बिहेवियर में ही सीखते हैं हम। जितने भी एनिमल्स हैं जो जू में रखे जाते हैं उनको बिल्कुल वैसे ही कंडीशंस प्रोवाइड कराए जाते हैं जैसे उनके नेचुरल कंडीशंस होते हैं। अगर मानकर चलो शेर जंगल में रह रहा है तो उसको वैसा ही जंगल लगभग प्रोवाइड कराया जाता है। अभी डायग्राम देखेंगे हम लोग। चिल्ड्रन पार्क को घूमते हैं जू। हाल फिलहाल में तुमने कौन सा जू देखा है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। ये है राइनोसेरोस, कहां है ये? काजीरंगा नेशनल पार्क में। ये नाम जरूर याद रखना जो मैंने यहां पे लिखे हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क में कौन है ये? राइनोसेरोस है। काजीरंगा असम में है। केवलादेव नेशनल पार्क, यहां पे ये साइबेरियन क्रेन है जो माइग्रेटिंग बर्ड्स जिन्हें कहते हैं, साइबेरिया से उड़ती हुई ये केवलादेव भरतपुर में आती है। इसके बाद ये पेरियार नेशनल पार्क है, यहाँ पे एलिफेंट है और बाकी रणथंबोर है, यहाँ पे ये टाइगर की बात चल रही है। और बहुत जगह है टाइगर की बात तो बहुत जगह कर सकते हैं हम लोग, है ना। टाइगर की बात हम बंगाल टाइगर की बात कर सकते हैं ना, वहां जैसे कोलकाता में है ना, वहां बात कर सकते हैं। नेक्स्ट है की। की चाबी की बात चलेगी क्या यहाँ पे? की चाबी की बात चलने वाली है क्या? की क्यों टॉपिक है भाई? ये सब सारे टैक्सोनॉमिकल एड्स का ही हिस्सा है। की, की का मतलब होता है चाबी। यहां पर क्लू मिलता है हमें। की से हमें क्या मिलता है? क्लू। बचपन में खूब कहानियां सुनी होंगी तुमने, है ना, कि एक ऐसे दरवाजे का चाबी, जो सोने का दरवाजे का चाबी है ना, ऐसी ऐसी खूब कहानी सुनी होंगी तुमने। और तुमको लगता भी था बिल्कुल बचपन में कि काश हमें भी वो अली बाबा वाली मंत्र मिल जाए या कहीं की चाबी मिल जाए, जो सोने की खूब कहानियां हम सुनते थे कि सोने हीरे जवाहरात वहां पे रखे हुए हैं, और ऐसी कहानियां सुनकर बड़े हुए। तो यहां पर भी जो की है ना, तो इससे क्या होगा भाई, क्लू मिलता है हमें इससे कि एक अनदर टैक्सोनॉमिकल एड है जिससे प्लांट और एनिमल्स का हम आइडेंटिफिकेशन कर पाते हैं सिमिलरिटीज और डिसिमिलरिटीज के बेसिस पे। की को मैं डिटेल में यहां नहीं पढ़ाऊंगा, दो तरह के होते हैं, इंडेंटेड और ब्रैकेटेड, वो हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है। सिमिलरिटी देखोगे और डिसिमिलरिटी देखोगे। कीज की अगर बात करूं, कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर पे बेस्ड होते हैं। कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर कहने का मतलब अपोजिट कैरेक्टर। तुम्हें दो अपोजिट कैरेक्टर दिया जाएगा, मानकर चलते हैं एक कैट है और एक मानकर चलते हैं डॉग है। दो कैरेक्टर्स यहां पे लिखे जाएंगे, यहां पे भी दो कैरेक्टर्स लिखे गए। मानकर चलते हैं ये दोनों जो कैरेक्टर्स लिखे गए हैं वो दोनों कैरेक्टर्स अपोजिट हैं। इन दोनों कैरेक्टर्स को नाम दिया जाएगा कपलेट, क्योंकि पेयर में है इसलिए नाम देते हैं कपलेट। इन दोनों कैरेक्टर्स को भी क्या नाम देंगे हम, कपलेट का नाम देंगे इन दोनों कैरेक्टर्स को। कपलेट का चलो नाम दे दिया। लेकिन कैट से मिलती जुलती एक ही चीज थी, मानकर चलते हैं ये सिमिलर कैरेक्टर था, ये डिसिमिलर कैरेक्टर था। क्या मुझे कैट के ऊपर वाले सिमिलरिटी को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? अगर एक को मैंने एक्सेप्ट किया तो मुझे एक स्टेटमेंट को लीड बोलना चाहिए, एक को मैंने एक्सेप्ट कर लिया, दूसरे को मैंने रिजेक्ट कर लिया। ऐसे ही डॉग से मिलती जुलती एक सिमिलरिटी मुझे मिली थी जिसे मैंने लीड कहा था, एक को मैंने एक्सेप्ट कर लिया, दूसरे को मैंने रिजेक्ट कर दिया। क्या मैं कह सकता हूं हमेशा लीड को ही हम रिजेक्ट करते हैं, कपलेट को कभी रिजेक्ट नहीं किया जा सकता, क्योंकि कपलेट तो हमेशा पेयर में होती है, एक तो सिमिलरिटी मिलेगी ही मिलेगी। It represent the choice made between two opposite options, उसी को कॉन्ट्रास्टिंग बोला गया है। This results in acceptance of only one and rejection of the other. Each statement in the key is called lead बोलते हैं उसे। Separate taxonomical keys are required for each taxonomical category. यहां पे भी देखो फैमिली तक ही गए हैं, बात समझ में आ गई होगी क्योंकि कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाना नहीं चाहते आइडेंटिफिकेशन पर्पस के लिए। ये एनालिटिकल नेचर का होता है, हम यहां से बहुत अच्छा एनालिसिस कर सकते हैं। जब की से हमने बहुत सारे सिमिलर कैरेक्टर्स और डिसिमिलर कैरेक्टर्स तैयार किए, इसी से चार किताबें निकली हैं, उन चार किताबों के नाम हैं ये फ्लोरा, मैनुअल्स, मोनोग्राफ और कैटलॉग्स। ये सब चीजें की से ही तैयार की जाती हैं, अगर की नहीं होता तो ये सब चीजें भी नहीं होती। सबसे पहला चीज फ्लोरा। मैं दो तरीके बताऊंगा, एक तो समझने वाला तरीका, एक एग्जाम में टिक लगाने वाला तरीका। सबसे पहले कौन जानना चाहते हो एग्जाम में टिक लगाने वाला? फ्लोरा। जब फ्लोरा का डेफिनेशन आएगा, तीन वर्ड ढूंढोगे, दही, D H I, D H I. सबसे पहला वर्ड डिस्ट्रीब्यूशन, दूसरा वर्ड हैबिटेट, तीसरा वर्ड इंडेक्स। पहले तीनों वर्ड को हाईलाइट करो।
सबसे पहला डिस्ट्रीब्यूशन, फिर उसके बाद हैबिटेट और फिर उसके बाद इंडेक्स। अगर ये तीन वर्ड एग्जाम में मिल जाए किसी डेफिनेशन में, कह देना डेफिनेशन फ्लोरा का चल रहा है। फ्लोरा बात चल रही है, एक एरिया है, एक एरिया में कई सारे ऐसे प्लांट हैं जो मिलते हैं। एक प्लांट ए भी हो, बी भी हो, सी भी हो, डी भी हो, सारे को मिलाकर एक किताब में दर्ज किया गया, इंडेक्स बनाया गया उस किताब में, सारे नाम उस किताब में लिखे गए। किताब का नाम flora of Malabar hills, flora of Delhi, ये सब ऐसी किताबें हैं जिनमें सिर्फ इंडेक्स में चीजें लिखी हुई हैं और उनका पूरा डिटेल डिस्क्रिप्शन यहां पे आगे मिल जाता है। मैनुअल्स की बात चल रही है, मैनुअल्स भी एक टाइप का किताब होता है जो कि एरिया वाइज डिफरेंट होता है। अगर तुम इलाहाबाद में हो वहां का अलग होगा, अगर तुम न्यूयॉर्क में हो वहां का अलग होगा। इंफॉर्मेशन बुकलेट है ये। उसके बाद बात चलती है मोनोग्राफ के बारे में। मोनो का मतलब होता है एक। अगर एक के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाए, केरला पीएमटी में एक बार क्वेश्चन आया, which of the following taxonomical aid represents complete and compiled comprehensive information. किसमें मिली एक टैक्सॉन के बारे में कंप्लीट कंपाइल्ड इंफॉर्मेशन? किसमें मिलता है भाई? मोनोग्राफ्स के बारे में। कंप्लीट का कंप्लीट इंफॉर्मेशन किसी एक टैक्सॉन के बारे में। एग्जाम्पल अगर मैं ले लूं प्लांटी, तो प्लांटी का कंप्लीट इंफॉर्मेशन मुझे यहां देखने को मिलेगा। बात आखिरी है कैटलॉग। एनसीईआरटी ने इसके बारे में एक भी वर्ड का जिक्र नहीं किया है, थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। कैटलॉग भी एक टाइप का किताब होता है जिसमें किताबों के ही नाम होते हैं कि इन प्लांट्स पे कौन-कौन सी किताबें लिखी गई हैं और इनके ऑथर्स कौन हैं और उनका एडिशन कौन-कौन सा आया है, इसे हम बोलते हैं कैटलॉग। ये चार तरह की चीजें थी। पहचानने का सिंपल सा तरीका, फ्लोरा पहचानने का डिस्ट्रीब्यूशन, हैबिटेट और इंडेक्स, मोनोग्राफ पहचानने का तरीका एक के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन, जो बच गई वो हो गई मैनुअल्स। मैनुअल्स के बारे में useful in providing information for identification of names of species found in an area. Area wise ये चीज डिफरेंट होती है। इतनी चीज तो हो जाती है, लेकिन ये आखिरी लाइन बच्चों से छूट जाती है। तुम बोलोगे हमारे एनसीईआरटी में तो ये दो लाइन नहीं दे रखी हैं, दे रखी हैं। समरी के सबसे आखिरी पन्ने, समरी के सबसे आखिरी चीजों पे आओ। इसके पहले दो वर्ड और है, टैक्सोनॉमिस्ट ऑल्सो प्रिपेयर, यहां से ऐसे स्टार्ट है एनसीईआरटी में, taxonomist also prepare and disseminate information through. अगर मानकर चलते हैं टैक्सोनॉमिस्ट को इस्तेमाल करना भी होगा, वो दो ही चीजों का इस्तेमाल करेंगे, एक मैनुअल्स का, एक मोनोग्राफ का। बात आती है मोनोग्राफ ही उनको क्यों अच्छा लगा, क्योंकि मोनोग्राफ में सारा कंप्लीट इंफॉर्मेशन किसी एक टैक्सॉन के बारे में मिल जाता है, इसलिए वो चीज बेहतरीन मानी जाती है। बात समझ में आ गई होगी, दोनों एम वाले यहां पे यूज किए जाते हैं। इसी के साथ ये चैप्टर हमारा खत्म हो गया। ये थियरी सेशन था, इसका ऑब्जेक्टिव सेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हम नेक्स्ट चैप्टर फिर आगे स्टार्ट करेंगे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। संडे को ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज है जिसमें ये चैप्टर और रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म आ रहा है। शानदार तैयारी करो, नीट के बेसिस पे ही होगा वो एग्जाम जो होने वाला है Unacademy के स्पेशल class में। ओके बच्चों, मिलते हैं फिर हम लोग अगली class में। पढ़ाई चलती रहनी चाहिए, पढ़ो तो एक दीवाने की तरह, क्योंकि तुम्हें दुनिया का सबसे बेहतरीन डॉक्टर बनना है, और बेहतरीन डॉक्टर तभी बना जा सकता है जब ये टारगेट अचीव हो जाएगा। 360 बाय 360 अनइमेजिनेबल स्कोर नहीं है, ये चीज किया जा सकता है, लोगों ने किया है। ओके, मिलते हैं हम बच्चों फिर अगली class में। Bye bye, thank you.